नमस्कार दोस्तों, देखिए आज की इस वीडियो में मैं आपको शर्ट का शोल्डर कितना गिराना है ये बताऊंगा। हमेशा नए जो लड़के हैं सीखने वाले, उनको दिक्कत आती है कि किन कस्टमर के लिए कितना शोल्डर गिराना होता है, तो मैं आज ये सब डिटेल में आपको बताऊंगा। ये जो कस्टमर की शोल्डर गिराने की जो मेथड होती है वो हमेशा कस्टमर की शोल्डर की पोजीशन देखनी पड़ती है। हमेशा अलग-अलग कस्टमर के लिए अलग-अलग साइज़ होता है गिराने का शोल्डर। जब आप कस्टमर का नाप लेते हैं उसी टाइम आपको देखना होता है कि शोल्डर कितना डाउन है, और ये लिख भी लेना होता है अपने नोटबुक में कि ये शोल्डर किस टाइप का है और कितना डाउन करना है। तो देखिए यहाँ मैं आपको शर्ट का शोल्डर गिराने का तरीका बताऊंगा। देखिए ये शर्ट का शोल्डर है सत्रह इंच का, तो ये देखिए सत्रह का आधा साढ़े आठ, साढ़े आठ इंच पर एक मार्क किया। और देखिए ये जो मार्क है ये चेस्ट का मार्क माइनस पौन इंच, तो ये पहले इस तरह जोड़ दिया। अब देखिए shoulderdown कितना करना है ये देखेंगे। ये जो कस्टमर है इसका शोल्डर ना ज़्यादा डाउन है ना सीधा है, मीडियम है, तो मैं इसे डेढ़ इंच तक गिराऊंगा। ये ज़्यादा डाउन नहीं है इसलिए मैं डेढ़ इंच तक गिराऊंगा। देखिए ये इस तरह डेढ़ इंच गिराया। ये देखिए इस कस्टमर की चेस्ट बत्तीस इंच है। दूसरा कस्टमर है अगर बत्तीस इंच चेस्ट है लेकिन उनका शोल्डर इससे भी ज़्यादा गिराना पड़ेगा, ये इस तरह देखिए, क्योंकि जब कस्टमर का मेज़रमेंट लेते हैं तब आपको देखना पड़ता है ये शोल्डर कितना डाउन करना है। अगर वो ज़्यादा डाउन शोल्डर वाला कस्टमर है तो फिर दो सूत नीचे गिराना है। और बत्तीस इंच का चेस्ट है लेकिन फिर भी ये पहला मैंने डेढ़ इंच पर मार्क किया था, इससे भी कम अगर सवा इंच पर shoulderdown करना है तो भी सवा इंच पर भी डाउन कर सकते हैं। ये देखिए ये सवा इंच, ये डेढ़ इंच और ये पौने दो इंच। तो चेस्ट अगर बत्तीस इंच है लेकिन shoulderdown का तरीका अलग-अलग हो सकता है। देखिए चेस्ट ब-, बत्तीस इंच है, उनका शोल्डर सवा इंच से लेकर डेढ़ पौने दो इंच तक गिराना पड़ेगा, क्योंकि उनका शोल्डर देखना पड़ता है कितना डाउन है। और वो मेज़रमेंट लेते वक्त ही आपको उसका ऑब्जर्वेशन करना पड़ेगा कि ये शोल्डर कितना गिराना पड़ेगा। तो ये इसका कोई फिक्स फार्मूला नहीं होता, कस्टमर के हिसाब से ही चलता है। कस्टमर की बॉडी देखनी पड़ती है, उनका साइज़ देखना पड़ता है, शोल्डर का सब ऑब्जर्वेशन करना पड़ता है, तभी वो शोल्डर गिराना पड़ता है, कितना गिराना है वो तय करना होता है। इसका कोई फिक्स फार्मूला नहीं होता। देखिए अभी मैंने ये, ये जो फिक्स किया है ये डेढ़ इंच का मैं शोल्डर इसका डाउन करके काटूंगा शर्ट।
तो देखिए दोस्तों, डायग्राम के माध्यम से मैं आपको समझाता हूँ कि शोल्डर किस तरह डाउन करने होते हैं। जिनके शोल्डर बिल्कुल स्ट्रेट है उनके लिए देखिए ये इस तरह शोल्डर आप डाउन करेंगे। उससे अगर थोड़े ज़्यादा है तो देखिए ये दो नंबर वाली लाइन, उससे भी अगर ज़्यादा शोल्डर डाउन है तो ये देखिए तीन नंबर वाली लाइन, और उससे भी ज़्यादा है अगर चार नंबर, और ये बहुत ही ज़्यादा डाउन है तो ये पाँच नंबर वाली लाइन। इस तरह आपको शोल्डर डाउन करने पड़ते हैं। और ये जो शोल्डर डाउन करने का तरीका है ये पूरा कस्टमर के शोल्डर का जो बनावट है उस पर डिपेंड होता है। तो आपको कस्टमर का शर्ट का मेजरमेंट लेते वक्त ही इसका ऑब्जर्वेशन करना है और लिख लेना है। अगर कस्टमर का शोल्डर आपने लिया, शोल्डर का मेजरमेंट आपने लिया अगर अठारह इंच, तो आगे ये भी लिख लेना है कि डाउन कितना करना है, दो इंच डाउन, इस तरह लिख लेना है। अगर कस्टमर का शोल्डर सत्रह है तो आपको लिख लेना पड़ेगा कितना डाउन करना पड़ेगा। इस तरह ये एक साइड में आपका शोल्डर का मेजरमेंट और एक बाजू में आपको लिख लेना चाहिए कितना डाउन करने का है, तो आपको शोल्डर डाउन करने में आसानी हो जाएगी। तो इस तरह ये शोल्डर डाउन करने का तरीका होता है, इसमें कोई फिक्स फार्मूला नहीं होता। और दूसरा आपका तजुर्बा, यह आपको कस्टमर को देख के ही आपका जो काम का तजुर्बा है अगर ज़्यादा है तो आपको वहीं पे समझ में आएगा, कस्टमर को देखते ही और उनका शोल्डर देखते ही आपको समझ में आएगा कि इनका शोल्डर कितना गिराना है। तो दोस्तों ये थी कुछ छोटी सी जानकारी। जिन लोगों को शोल्डर डाउन करने में दिक्कत होती है, जो नए लड़के हैं सीखने वाले, उनको समझ में नहीं आता कि किन कस्टमर के लिए कितना शोल्डर डाउन करना होता है, तो उनके लिए मैंने ये वीडियो बनाया है। तो फिर एक बार लास्ट में बताऊंगा कि शोल्डर डाउन करने का कोई फिक्स फार्मूला नहीं होता, ये अपने काम के तजुर्बे से ही अपने आप को सीखना पड़ता है। और कस्टमर का जब आप मेज़रमेंट लेते हो तब उसी वक्त आपको एक साइड में लिख लेना होता है कि ये कस्टमर के लिए कितना शोल्डर डाउन करना पड़ेगा, उसका स्लोप देखना पड़ेगा। कस्टमर के शोल्डर का स्लोप का ऑब्जर्वेशन करके अपने नोटबुक में डाउन कितना है वो भी लिखना पड़ेगा, तभी आपको शोल्डर डाउन का कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो? अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए, और अभी तक आपने अगर हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और बेल नोटिफिकेशन को भी दबाइए ताकि आगे आने वाले सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले। और ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।